Hello guys, अगर आप लोग मोटो का G thirty four five G mobile phone इस्तेमाल कर रहे हो और अपने इस मोबाइल फ़ोन में fingerprint lock का यूज़ करना चाहते हो, fingerprint lock सेट करना चाहते हो, तो आप किस तरीके से इस मोबाइल फ़ोन में fingerprint lock को सेट कर सकते हो, आज की इस वीडियो में आप लोग को इसकी सेटिंग के बारे में बताने वाला हूँ। सो ये जो वीडियो ये काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल और नॉलेजफुल होने वाला है। सो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर दीजिएगा। सो गाइस, आपको इस फ़ोन में सिंपली से fingerprint lock को लगाने के लिए सबसे पहले फ़ोन की सेटिंग में जाना होगा। फ़ोन की सेटिंग में जाने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन होगा सिक्योरिटी एंड प्राइवेसी का, तो इस पर क्लिक करना होगा। इस पर क्लिक करने के बाद कुछ इस तरीके के ऑप्शन होने लग जाएंगे। तो यहाँ पर आपको नीचे आना होगा। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन होगा डिवाइस अनलॉक का, तो आपको इस पर क्लिक करना होगा। आप जिसे डिवाइस अनलॉक पे क्लिक करोगे तो आपको नीचे एक ऑप्शन होगा फेस एंड fingerprint अनलॉक का, तो आपको इस पर क्लिक करना होगा। इस पर क्लिक करने के बाद फेस fingerprint दो ऑप्शन होंगे, तो आपको fingerprint पे क्लिक करना होगा। fingerprint पे क्लिक करते नीचे कंटिन्यू का बटन आएगा, तो उस पर क्लिक करके यहाँ पर पैटर्न पे क्लिक कर लेना होगा। अगर आपने होम स्क्रीन पर पैटर्न वगैरह सेट कर लिया होगा तो ये पैटर्न का ऑप्शन नहीं आएगा, और नहीं किया होगा, पहली बार कर रहे होंगे तो आपको ये ऑप्शन आएगा, तो आपको कंटिन्यू पे क्लिक करना होगा। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद कोई भी एक नया पैटर्न बनाना होगा कुछ इस तरीके से। पैटर्न बनाने के बाद यहाँ पर कुछ इस तरीके से ये आपको फिंगर स्कैन कराने का बोलेगा, तो आपको क्या करना है, आपका जो फिंगर होता है उससे सिंपली से पावर बटन पे स्कैन करा लेना है। आप जैसे स्कैन कराओगे तो यहाँ पर आपको हर तरफ से स्कैन कराना है जब तक कि नीचे डन ना आ जाए। डन आती है आपको डन पे एक बार क्लिक करना है। इसके बाद कैंसिल पे क्लिक करना है। आपके फ़ोन में fingerprint lock ऐड हो जाएगा। इसके साथ साथ अगर आप fingerprint का ऐप लॉक पे यूज़ करना चाहते हो तो यहाँ पर ऐप लॉक पे भी इस, इस बटन को ऑन करके fingerprint का यूज़ कर सकते हो। देखिए यहाँ पर कुछ इस तरीके से मैंने फ़ोन को लॉक किया, फिंगर लगाया तो फ़ोन अनलॉक हो गया। तो कुछ इसी तरीके से आप भी अपने फ़ोन में fingerprint को ऐड कर सकते हो। Thanks for watching.